तूने तेज को सुबह से हमने देखा नहीं है, कहाँ चली गई है? तो मिमी बोलती है, शायद दुखी होकर कहीं चली हो गई होगी। तो तीनों मिलकर दालचीनी के बारे में बातें कर रहे होते हैं। तो अब उधर जो राजरानी दालचीनी को कब्रिस्तान में मिट्टी में दफना दी होती है तो वहाँ पे दालचीनी की होश आ जाती है और उसके पास जो चक्कू होता है तो दालचीनी उसी से मिट्टी को खोदने की बहुत ज़्यादा कोशिश करती है और इधर कला और राजरानी बहुत ज़्यादा खुश होती है क्योंकि कला की शादी वह होने वाली होती है तेज से। और तेज और दीपक उधर बहुत ज़्यादा दुख होते हैं और मतलब दालचीनी की वेट कर रहा होता है, कहाँ रह गई दालचीनी, आज हमारी शादी है और वो यहाँ पर नहीं है। तभी तेज बोलता है कि शायद कला के साथ शादी होते हुए मुझे नहीं देखना चाहती, इसीलिए शायद वो चली गई होगी। पता नहीं बेचारी पे क्या बीत रही होगी। इधर सब लोग खुश होते हैं, कला और तेज खुश होते हैं, बाकी सारी घर वाले दुखी होते हैं। और उसके बाद उधर दालचीनी जो मिट्टी में दफना दी गई होती है तो वहाँ पे चाकू से मतलब माटी खोदने की कोशिश करती है। तो बहुत देर के कोशिश करने के बाद दालचीनी मिट्टी से बाहर आ जाती है और सोचती है और उसका फ़ोन वहीं पे गिरा होता है। तो वो सोचती है कि मतलब फ़ोन गिरा होता है तो फ़ोन उठाती है तो उसका फ़ोन ऑफ़ आता है, लेकिन उससे पहले वो मैसेज कर दी होती है तेज के पास। तो बोलती है पता नहीं तेज सर जी मैसेज पढ़ा भी होगा कि नहीं, कहीं तेज सर जी का शादी ना हो गई हो। तो वहीं से दौड़ते दौड़ते भागते भागते वो जाने लगती है और इधर कला और तेज की शादी मंदिर में होने लगती है। तो सब लोग मतलब शादी में बैठते थे और दुखी थी सब, दालचीनी की वेट कर रहे होते हैं, लेकिन राज रानी और कला बहुत खुश थे क्योंकि तेज से शादी हो रहा था। और दालचीनी वहाँ से दौड़ते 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 मतलब बहुत देर के बाद वहाँ पहुँची। जब दालचीनी मंदिर पहुँची तो वहाँ पे शादी हो चुकी थी और शादी हो चुकी थी तो वहाँ पे जाते ही दालचीनी शौक हो गई कि मेरे आने से पहले शादी हो गई, सब कुछ ख़त्म हो गया। और इधर तो तेज कला बहुत ज़्यादा खुश थी, तभी वहाँ पे दालचीनी पहुँची तो सभी लोग देखकर शौक हुए, दालचीनी पुत्र तुम कहाँ थी अभी तक? तो जाकर कला को मारती है, बहुत ज़ोर से चाटा मारती है और पूछती है कि क्यों तुम घर वालों को धोखा दी, धोखेबाज हो तुम, यही सब बोलती है। तो सभी लोग समझ नहीं पाते हैं कि तो तेज के पापा, तेज के पापा पूछते हैं कि दालचीनी पुत्र तुम ये क्या बोल रही हो? तो दालचीनी बोलती है कि बाबूजी ये कोई प्रेग्नेंट व्रेग्नेंट नहीं है, ये सब झूठ बोल रही है और झूठ बोलकर तेज सर जी से शादी करने के लिए सारे घर वालों को बेवकूफ़ बनाई है, ये कोई प्रेग्नेंट व्रेग्नेंट नहीं है, सब झूठ बोल रही है और ये सब इसका षड्यंत्र है। और तभी फिर मारती है चाटा कला को मतलब दो तीन बार ज़ोर ज़ोर से मारती है और उधर तेज की माँ राजरानी भी सोचती है कि शायद मेरा सच्चाई बाहर ना आ जाए। और उसके बाद उसके बाद दालचीनी बहुत बोलती है। बोलने के बाद बोलने के बाद बोलती है तो कला जब फिर मारने जाती है तो कला हाथ पकड़ लेती है और बोलती है कि बस जिसे तुम अपना पति बोल रही हो ना चिल्ला चिल्ला कर, और मैं कला मिसेस तेज ढिल्लो हूँ। तो दालचीनी बहुत रोती है, शौक हो जाती है और ये खूब बोलती है मतलब कला अपने बहन को बहुत ज़्यादा बोलती है, बुरा भला सुनाती है और तेज की माँ सोचती है कि इससे पहले मेरा सच सामने आए तो उसके पास जाती है और चुपके से उसके धमका उमका देती है। धमकाने के बाद क्या बोलती है तो कितना कुछ होने के बाद तब तेज के पास जाती है जो सेहरा में रहता है। तो जाता है तो बोलते हैं, क्या मजबूरी आ गई थी, थोड़ा देर रुक नहीं सकते थे आप, थोड़ी देर वेट नहीं कर सकते थे, आपने कला से शादी कर ली, थोड़ी देर तो रुक जाते, क्या आपने रिपोर्ट देखी, सच्चाई मतलब मैसेज में हमारी पढ़ी। तभी उधर से तेज बोलता है कि मेरी कोई कला से शादी नहीं हुई है। तब सभी लोग शौक हो जाते हैं कि आखिर कला से शादी की किसने। तो उसके बाद सब लोग सोचने लगते हैं, लेकिन मिमी चाची को पूरा विश्वास हो जाता है कि हो ना हो ये दीपक ही होगा। और उसके बाद आते हैं तो दौड़ कर जाती है तेज के पास, दालचीनी उसके गले लगकर बहुत ज़्यादा रो रोती है और कला भी शौक हो जाती है कि मुझसे शादी कौन कर लिया, क्योंकि कला का प्लान फेल हो गया था, उससे तेज से शादी करनी थी और उस घर पे मालकिन बनकर राजा रानी से बदला लेना था। और वो सोचती थी कि मैं इसे कटोरा लेके भीख ना मंगवाई तब कहना। उधर दालचीनी और तेज की माँ भी सोच रही थी कि मैं कला को ऐसी मतलब तेज के ज़िंदगी से बाहर निकाल दूँगी। दोनों सोच रहे होते हैं तभी तो फिर कला क्या करती है, फटाक से सेहरे को उठाती है तो उसमें देखती है दीपक, तो मिमी चाची को शौक आ जाती है और गिर जाती है और रोने लगती है। तो सभी लोग दीपक को डांटते हैं कि दीपक तुमने इससे शादी कैसे कर सकते हो कि इतनी धोखेबाज चालबाज लड़की है और तुम्हें सब कुछ पहले से पता है तो फिर शादी क्यों कर सक की किया इससे। और तेज भी बोलता है कि दीपक तुमने अपनी ज़िंदगी क्यों बर्बाद की इस कला से शादी करके, तुझे पता है ना कि कला कैसी है, कि तुमने तो मैसेज पढ़ने के बाद बोला था कि भाई आप जाइए भाभी को बचाइए और मैं यहाँ का सिचुएशन हैंडल करता हूँ, तो फिर तुमने इससे शादी क्यों की। तो दीपक बोला कि भाई मैं इससे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं, इसके बिना नहीं रह सकता। जब मैं नशे के हालत में सुसाइड करने जा रहा था तो भाभी ने मुझे समझाया कि मैं दोनों भाइयों के संग कोई गलत होने नहीं दूँगा और मैं कला से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, इसीलिए मैंने कला से शादी कर ली।
उधर मिम्मी चाची बहुत ज़्यादा दुखी होती है, रोती है, चिल्लाती है, झगड़ती है कि ऐसा क्यों किया तुमने? तुझे पता है अच्छी तरह से कि लड़की कितनी धोखेबाज है और कितनी चालबाज है, ये अपने अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकती है, किसी हद तक जा सकती है तो तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? और तुमने मुझे बताया नहीं, इतनी बड़ी धोखा दी। मिम्मी चाची बहुत रोती है, बहुत ज़्यादा दुखी होती है। दीपक की माँ और तेज के बाबूजी भी यानी पापा बोलते हैं कि हम सब भी तुम्हारे शादी के खिलाफ़ है कि ये लड़की बहुत मतलब बेकार है, अच्छी नहीं है, ऐसा तुम कैसे कर सकते हो? तभी और कला भी मतलब बहुत दुखी होती है, बहुत गुस्सा होती है, बोलती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरे साथ, मुझे धोखा क्यों कैसे दे सकती हो? सभी लोग दुखी हो जाते हैं और फिर सब लोग घर जाते हैं अपने मतलब पूरा फैमिली घर जाते हैं मंदिर से। पूरा फैमिली घर जाते हैं, वहाँ दुखी होते हैं और दीपक को सब डांटता है कि दीपक तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, इस लड़की से शादी कैसे कर सकते हो? अभी कि अभी तुम दोनों को मतलब तेज के पापा बोलते हैं कि तुम, तुम्हें इस फैमिली और कला के दोनों में से एक को चुनना होगा। तो दीपक कला का हाथ पकड़ लेता है और बोलता है कि मैं कला के साथ ही रहूँगा। तभी उधर सभी लोग बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं कला और दीपक के शादी से, क्योंकि कला बहुत धोखेबाज लड़की थी, सबको बस धोखा देती है और दालचीनी तेज सभी उसे डांटते हैं, बोलते हैं। तब क्या करती है, सभी फैमिली एकजुट होते हैं और कला को बोलती, कला भी दीपक को बहुत ज़्यादा बोलती तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरे संग। और उसके बाद मिम्मी चाची थोड़ी देर में सादे कपड़े में दीपक को श्राद्ध करने के लिए हांडी में पानी वानी लेकर आती है, पंडित जी को लेकर। तो पंडित जी पूछती है मिमी चाची से कि मिमी एक बार फिर से सोच लो कि ये तुम सही नहीं कर रही हो। सभी घर वाले शौक हो जाते हैं और बोलते हैं कि मिमी ये क्या कर रही हो। दालचीनी बहुत समझाती है कि ये क्या कर रही हो, क्या कर रहे चाची। और कला और दीपक वहाँ नहीं होते हैं। तो सब लोग समझाते हैं मिमी को, लेकिन मिमी बोलती है कि नहीं दारजी, मैं आज अपने बेटों की श्राद्ध कर कर और श्राद्ध कर कर यहाँ अपने मतलब अपने शरीर पर पानी रख कर मैं उसकी श्राद्ध कर दूँगी और मेरे ज़िंदगी में उसकी कोई जगह नहीं है। मैं उसे और कला की अपनी बहू नहीं मान सकती, कुछ भी हो जाए लेकिन मैं उसे अपनी बहू नहीं मान सकती, क्योंकि कला बहुत धोखेबाज लड़की थी और दीपक उससे प्यार करता था, इसीलिए दीपक छुप के मतलब उससे शादी कर लिया और कला को सब पसंद नहीं करते थे क्योंकि बहुत झूठ बोलती थी, बहुत धोखेबाज लड़की थी कला और इसी वजह कला को कोई अपनाना नहीं चाहता था। और राज रानी तेज की माँ भी गई, उसे बहुत ज़्यादा मारी पीटी और बोले कि कुछ भी हो जाए तुम मेरी सच्चाई सामने किसी के मत लाना, नहीं तो तुम्हार तुम्हारी डेड बॉडी लाने में मुझे देर नहीं लगेगी।
तभी पंडित जी फिर से पूछते हैं कि मिमी एक बार फिर से सोच लो कि ये तुम सही नहीं कर रही हो। तो मिमी बोलती है दीपक की माँ कि नहीं, मैं आज अपने बेटे की श्राद्ध कर कर उसके जल, गंगा जल से शुद्ध हो जाऊँगी और उसे अपने ज़िंदगी से बेदखल कर दूँगी। तो आप सबको टीवी से पहले हमारे चैनल पर सीरियल देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सबको हमारे चैनल पर टीवी से पहले सीरियल देखने को मिल जाएँगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।